देश में आज के समय में कई मंदिर अधिक प्रसिद्ध हैं और कई मंदिर अपनी खासियत की वजह से भी जाने जाते हैं तो कुछ मंदिर मान्यताओं के लिए प्रसिद्ध हैं। इनमें उत्तर प्रदेश के prayagraj का अलोपी मंदिर भी शामिल है। मंदिर में एक पालना है, भक्त उसकी पूजा अर्चना करते हैं। इससे सभी भक्तों की मुरादें भी पूरी होती हैं। ऐसे में आइए जानते हैं इस मंदिर से जुड़ी अधिक जानकारी के बारे में। इस मंदिर का नाम अलोपी देवी मंदिर है। मां सती को समर्पित यह मंदिर prayagraj के अलोपी बाग में स्थित है। मंदिर में बिना मूर्ति के पूजा अर्चना होती है। मंदिर में सिर्फ पालना बनाया गया है, जिसको लोग मां सती का रूप मानकर उपासना करते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस देवी के नाम पर इस मोहल्ले का नाम अलोपी बाग पड़ा। मंदिर में अधिक संख्या में श्रद्धालु आते हैं। श्रद्धालु कुंड से जल लेकर पालने पर चढ़ाते हैं और परिक्रमा लगाते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार मंदिर में परिक्रमा लगाने से साधक की सभी मुरादें पूरी होती हैं और जीवन में खुशियों का आगमन होता है। नवरात्र के दौरान यहाँ मेला लगता है। ऐसी मान्यता है कि जिस इंसान की मनोकामना पूरी हो जाती है वह माँ को हलवा पूड़ी का भोग अर्पित करते हैं और कढ़ाई भी चढ़ाते हैं। इस मंदिर की सबसे खास बात यह है कि इस मंदिर में किसी भी देवी देवता की मूर्ति विराजमान नहीं है। मंदिर में एक पालना है, उसी की लोग पूजा करते हैं। अलोपी देवी मंदिर को माँ अलोपी शंकरी का सिद्धपीठ मंदिर के नाम से जाना जाता है। मंदिर में माता के अलोप रूप यानी माता अलोप शंकरी के रूप में पूजा जाता है। अगर आप भी अलोपी माता मंदिर जाना चाहते हैं तो आप यहाँ ट्रेन के द्वारा पहुँच सकते हैं। इस मंदिर के पास prayagraj जंक्शन रेलवे स्टेशन है। यहाँ से कैब और बस की सुविधा है। इसके अलावा आप बस से भी prayagraj पहुँच सकते हैं। इसके बाद यहाँ से कैब या ऑटो की मदद से आप मंदिर पहुँच सकते हैं। Asal News bureau report.